10 ग्राम बच्चों के ओवर और ब्रेन डेवलोपमेंट के लिए बहुत ही अच्छी अक्टिविटी है चलिए पहले इसे बनाते कैसे है ये देख देते है इसको बनाने के लिए हमें एक स्क्वेर पेपर लेना है और जैसे दिखाया है वैसे उसको फोल्ड करते जाना है और मार्किंग करते जाना है करते जाना है अब मार्किंग की हुई सारी लाइन के उपर से हमें कट कर लेना है इस तरह हमारा टैन ग्राम तैयार हो जाएगा इन साथ पीसिस को टैन्स बोला जाता है आप इसे कार्डबोर पर भी कट कर सकते है और अलग-अलग पेंट से कलर कर सकते है मैंने यहाँ क्रेयोन से कार्डबोर को कलर किया हुआ है यह मैंने अलग-अलग कलर की फॉर्म शीट का यूज करके बनाया है टैन ग्राम इसको और जैदा मज़ेदार बनाने के लिए मैंने मैगनेटिक शीट पर फॉम पीस को चिपका दिया है और बाद में उसको कट कर लिया है इस तरह हमारा मैगनेटिक टैन ग्राम खेलने के लिए बिल्कुल तयार है इसको खेलने के लिए आप इस तरह कि फ्लैश कार्ड का यूज कर सकते हो और अगर फ्लैश कार्ड ना हो तो आप ऐसे गूगल करके डायरेक्ट फॉन में से फिगर देखके भी बना सकते है कर देखके लिए बना सकते हैं इन साथ टैन्स को अलग-अलग तरीके से एरेंज करके हम हजारों फिगर बना सकते हैं इसको बनाना बड़ा ही आसान है और बच्चे इस एक्टिविटी को बड़ा इन्जोई करते हैं और कम से कम एक घंटे तक बीजी रहते हैं if you find my video useful please hit the like button and subscribe to my channel for such more videos thank you कर दो कर दो